थोड़े दिन पहले मैंने TWITTER पे बोला था कि अगर BITCOIN यहाँ पे एक अच्छा रन देता है तो ये जो चीज़ है ये BITCOIN जैसा परफॉर्मेंस या उससे ज़्यादा परफॉर्मेंस भी देगी। तो आज की वीडियो में हम देखेंगे इसके बारे में कि क्या ये चीज़ सच हुई या सिर्फ ये एक मिथ था। यहाँ पे हम बात कर रहे हैं IBIT की, जो कि BLACKROCK का BITCOIN ETF है। तो थोड़े दिन पहले मैंने इसके ऊपर एक एक्सप्लेनर वीडियो बनाई थी। अब मैं आपको यहाँ पे एक गाइडेंस वीडियो दे रहा हूँ। यहाँ इस वीडियो में मैं बात करूँगा कि ETF है क्या, कैसे ये काम करता है, क्या आपको इसके जो ETF इशूअर्स हैं उनको ट्रस्ट करना चाहिए, क्या यहाँ पे एडवांटेजेस हैं इस ETF में इन्वेस्ट करने के, क्या यहाँ पे डिसएडवांटेजेस हैं, कहाँ पे आप इसको बाय कर सकते हैं, टैक्सेशन पॉलिसी क्या है, चार्ट क्या दिखाता है और स्ट्रेटजीज आप कैसी कैसी बना सकते हैं bitcoin ETF by BlackRock में इन्वेस्ट करने के लिए। तो ये वीडियो काफ़ी सारे लोगों के लिए इंपॉर्टेंट हो सकती है, बिकॉज अगर आप INDIA से हैं तो आपके लिए एक काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी मैं बोलूँगा ये हो सकती है। किस हिसाब से हो सकती है वीडियो के एंड तक आपको पता लग जाएगा। उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, वीडियो को करिएगा like. This is the best cryptocurrency YouTube channel. और ये मैं क्यों बोल रहा हूँ ये आप देख सकते हो हमारे पुराने वीडियोस के रिजल्ट से, ठीक है। तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। आज की वीडियो का एक छोटा सा लाइक टारगेट है जो आपके लिए बहुत ईजी है, बट अगर आप करेंगे तो हमें मिलता है मोटिवेशन और सपोर्ट ऐसा ही डेली कंटेंट आपके लिए लाने के लिए। और ये जो वीडियो है ये INDIA में सबसे पहले मैं ही बना रहा हूँ, आपको पता लगेगा इसके फ़ायदे, इसके डिसएडवांटेजेस और यहाँ पे आप कैसे इन्वेस्ट कर सकते हो। तो वीडियो को स्टार्ट करेंगे विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम। अगर आप अभी तक TWITTER पे नहीं आए हो तो TWITTER पे अकाउंट बनाओ, क्योंकि क्रिप्टो में आप काम कर रहे हो, ऑब्वियसली मेरी वीडियो आप देख रहे हो तो, और क्रिप्टो में आपको जितनी भी रिसर्च लगती है वो TWITTER पे ही लगती है। और एक वीडियो प्रॉमिस्ड है, I know, एक फ्री एनएफटी एयर ड्रॉप की या फ्री एयर ड्रॉप की, वो भी यहाँ पे आने वाली है। एक फ्री एयर ड्रॉप की वीडियो हमने कल भी बनाई थी, उसकी वैल्यू क्या है ये आपको जल्दी ही समझ आ जाएगा, ठीक है। सो यहाँ पे TWITTER पे एक ट्वीट मैंने किया था, आप देख सकते हो 26 जनवरी को, राइट, जो, जो था आ, कल परसों में। सो आज आप 27 को ये वीडियो देख रहे हो, कल हमने यहाँ पे एक ट्वीट किया था कि जब BITCOIN के ऊपर बहुत अच्छी न्यूज़ आती है मार्केट में तो वहाँ पे एक टॉप मार्क हो जाता है। और कल जब हम ये बात कर रहे थे तो बहुत ज़्यादा फड था मार्केट में related to Mount Gox, related to Grayscale selling their bitcoin, related to US selling their bitcoin. तो मैंने यहाँ पे पूछा था लोगों से क्या इतनी सारी बैड न्यूज़ के साथ ये लोकल बॉटम हो सकता है, और यहाँ पे ये प्रूव हो गया है कि जब अच्छी न्यूज़ ज़्यादा हो जाए मार्केट, ऑल्दो मैं किसी को सजेस्ट नहीं करता हूँ फ्यूचर TRADING करने के लिए, बिकॉज यहाँ पे आपको बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस, बहुत सारी चीज़ें, एक अच्छा सेटअप चाहिए। और ये ट्रेड मैंने कैसे लिया, क्या देख के लिया चार्ट पे, ये मैं एक्सप्लेन करने वाला हूँ आज अपने TELEGRAM पे। तो TELEGRAM का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सिर्फ इस ट्रेड का सेटअप नहीं, कैसे मैंने अपने कस्टम इंडिकेटर से ये ट्रेड लिया और कितना सक्सेस रेट हमारे इंडिकेटर का है वो भी मैं आपको बताने वाला हूँ आज TELEGRAM में। इसके अलावा TELEGRAM में आपको क्या मिलेगा वो भी मैं आपको बता देता हूँ। तो यहाँ पे एक बंदे हैं हमारे सब्सक्राइबर जिन्होंने काफ़ी अच्छा फंड एयर ड्रॉप्स करके बनाया, फ्री एयर ड्रॉप्स बनाए दो हज़ार डॉलर। इनके पास फंड की कमी थी, ठीक है, मतलब इन इनको ये चाहते थे कि ये अपना कैपिटल ग्रो करे। तो एयर ड्रॉप को आपको हल्के में नहीं लेना चाहिए। यहाँ पे अगर आपके पास पैसे की थोड़ी सी कमी है, आपको लग रहा है कि आप ज़्यादा पैसे नहीं लगा सकते हो मार्केट में, तो आपके पास चांसेस हैं। और ऐसा ही एक चांस मैंने आपको अपने TELEGRAM चैनल पे पिन कर रखा है। अगर आप जाओगे TELEGRAM चैनल पे, जिसका ऑफिशियल लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में, किसी भी फेक चैनल में मत घुसना दोस्त। एक रिक्वेस्ट है आपसे छोटी सी कि जब आप ऐसी चीज़ें करते हो, ये cryptocurrency मार्केट है ना जो, ये भरी पड़ी है स्कैमर से, तो ऑफिशियल लिंक से ही चैनल को ज्वाइन करें, जो कि आपको मिलेगा नीचे डिस्क्रिप्शन में। और वहाँ पे पिन मैसेजेस में आपको अल्टीवर्स के एयर ड्रॉप की अपॉर्चुनिटी मिल जाएगी। ये एक ऐसा कॉइन है, ये फ्री अपॉर्चुनिटी है, यहाँ पर रोज़ आपको कुछ टास्क करना है, मैंने समझा रखा है, आप जाके देख सकते हो। कल वाली वीडियो भी देख सकते हो, अगर आपने स्किप कर दिया आपको समझ आ जाएगा कि कैसे अल्टीवर्स एक ऐसा प्रोजेक्ट है जिसके बारे में दुनिया बात करेगी। और सिर्फ अल्टीवर्स का एयर ड्रॉप एक्सपीरियंस नहीं, यहाँ पे मैंने आपको दे रखी है अपडेटेड 27 अपकमिंग जेम्स की लिस्ट जो इस बुल रन में काफ़ी अच्छा परफॉर्म करने वाले हैं, जहाँ पे अल्टीवर्स आता है फिफ्थ नंबर पे, जो कि हमें लॉन्च होता दिखेगा फेब एंड या मार्च में। सो जाके ये एयर ड्रॉप ज़रूर कंप्लीट करना। इसका लिंक आपको, इसके जो ऑफिशियल लिंक्स हैं ये आपको मिल जाएंगे हमारे TELEGRAM में। और TELEGRAM में आप ज्वाइन करोगे तो जितने भी टास्क आएंगे मैं आपको अपडेट करूंगा कि मैंने कैसे किया और आपको करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, राइट। जहाँ पे फालतू पैसा लग रहा होगा वो मैं आपको नहीं करने दूंगा। तो अब बात करते हैं हम आज की सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ की, जो कि है BITCOIN ETF। तो ETF होता क्या है? ETF is basically exchange traded fund. तो एक्सचेंज ट्रेडेड फंड क्या होता है? फॉर एग्जाम्पल आपको BITCOIN में इन्वेस्ट करना है, राइट, बट आपको BITCOIN में इन्वेस्ट करने में प्रॉब्लम आ रही है, क्रिप्टो में इन्वेस्ट करने में प्रॉब्लम आ रही है, बिकॉज INDIA में जो अभी रूल्स एंड रेगुलेशंस है वो थोड़े से हार्श हैं रिलेटेड टू cryptocurrencies. बाहर के EXCHANGES बंद हो रहे हैं, इंडियन EXCHANGES पे वो फीचर्स नहीं हैं जो हम चाहते हैं। सो यहाँ पे आप सेफली अगर BITCOIN में इन्वेस्ट करना चाहते हो तो वहाँ पे आता है BITCOIN ETF। तो यहाँ पे ETF के थ्रू आप बेसिकली क्या करते हो, आप एक कंपनी का शेयर खरीद रहे हो, वो कंपनी इन्वेस्ट कर रही है BITCOIN में, और जब वो उनकी BITCOIN होल्डिंग पे प्रॉफिट कमाएंगे तो इनका शेयर इंक्रीज होगा ओवर पीरियड ऑफ टाइम, ठीक है। अब कितना इंक्रीज होता है कितना नहीं होता है इस वीडियो में आपको पता लग जाएगा। अब इस जिस ETF की मैं बात कर रहा हूँ वो BLACKROCK का ETF है। बहुत सारे ETF अवेलेबल है मार्केट में, आप अपनी रिसर्च से कर सकते हो। मैं जो इन्वेस्ट करूँगा वो BLACKROCK ETF में करूँगा, और ये वीडियो जो है एजुकेशनल पर्पज़ के लिए, ताकि आप इस बारे में सीखो, राइट। सो यहाँ पे मैंने आपको बता दिया एक्सचेंज ट्रेडेड फंड मीन्स कि आप स्टॉक मार्केट में BITCOIN के गेन को स्टॉक्स के थ्रू ले सकते हो। सिंपल लैंग्वेज में मैंने आपको समझा दिया। अब हम बात करें BLACKROCK की, तो BLACKROCK ने यहाँ पे दोस्त, यहाँ पे अगर आप देखोगे BLACKROCK ने अभी तक पैंतालीस हज़ार BITCOIN खरीद लिए हैं, ठीक है। सो यहाँ पे बहुत सारे टॉपिक्स मैंने आपको बताया कि मैं कवर करने वाला हूँ, मैं एक बार दोबारा से आपको बता देता हूँ। सबसे बड़ा टॉपिक ये है कि क्या आपको ETF इशूअर्स को ट्रस्ट करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। उसके लिए मैं आपको BLACKROCK को थोड़ा सा ब्रीफ देता हूँ, जिनके पास आज की डेट में 45,000 BITCOIN है।
और ये आने वाले टाइम में बिटकॉइन के सबसे बड़े होल्डर बनने वाले हैं। ये बात मैं ओपन चैलेंज के साथ यहाँ पे आपको बता रहा हूँ। सो आपको क्या BLACKROCK को ट्रस्ट करना चाहिए? बहुत सारे लोग ऐसे क्वेश्चंस रखते हैं अपने माइंड में जो मैं आज क्लियर करने वाला हूँ। तो BLACKROCK को टाइम कितना हो गया मार्केट में ये फाइनेंस सर्विस देते हुए? तो BLACKROCK BITCOIN में नया है, बट पास्ट में BLACKROCK के काफ़ी फाइनेंशियल सर्विसेज हैं जिसके थ्रू आप इन्वेस्ट कर सकते हो, और ये 1988 से काम कर रहे हैं। I was born in 1992, तो मेरे से भी जब मैं पैदा हुआ उससे चार साल पहले से ये इस इन्वेस्टमेंट इंडस्ट्री में है, राइट। वर्कर्स कितने हैं इनके पास, वर्कफोर्स कितनी है? यहाँ पे 19,800 लोग इनके लिए काम करते हैं, जिसमें से टॉप एनालिसिस्ट, ठीक है, C F A, C M Ts, well educated people, जिनका काम ही यही है मार्केट को एनालाइज करना। आप मुझे ट्रस्ट कर रहे हो, मेरी वीडियो देख रहे हो, मेरी वीडियो को लाइक कर रहे हो, तो आप यहाँ पे BLACKROCK को भी ट्रस्ट कर सकते हो, ठीक है। प्रीवियस ईयर में प्रॉफिट कितना हुआ था? 56 बिलियन डॉलर इन्होंने रेवेन्यू बनाया है फीस जनरेशन में। ऑब्वियसली इसमें से इनकी कॉस्टिंग भी कटी होगी, तो अच्छा खासा प्रॉफिट इन्होंने बनाया, प्रॉफिटेबल कंपनी है। कौन लोग इनको ट्रस्ट करते हैं अपनी इन्वेस्टमेंट्स के लिए? एप्पल, गूगल और माइक्रोसॉफ्ट जैसी कंपनी। तो ये मैंने आपको जो स्टैट्स दिए हैं पूरी रिसर्च करने के बाद दिए हैं, और आपको अगर समझ आ गया कि कितनी बड़ी कंपनी है तो अब आप अपना डिसीजन ले सकते हो कि आपको BLACKROCK पे ट्रस्ट करना है कि नहीं करना है, राइट। अब यहाँ पे कुछ और चीज़ें मैं बता देता हूँ आपको, एडवांटेजेस एंड डिसएडवांटेजेस। एडवांटेजेस क्या है BLACKROCK ETF के? No thirty percent tax on income, no one percent T D S, because आप यहाँ पे, अ, जो ट्रांजेक्शन है दोस्त वो क्रिप्टो में नहीं कर रहे हो, आप स्टॉक मार्केट में कर रहे हो, ठीक है। सबसे अच्छी चीज़ जो है आप ट्रांजेक्शन कर सकते हो अपने बैंक से, ठीक है। और यहाँ पे सबसे बड़ी चीज़ जो है कि BLACKROCK आपसे और मेरे से एक बेटर और, अ, बेटर ट्रेडर और इन्वेस्टर है। इस चीज़ को आपको मानना पड़ेगा। अगर आपको लगता है कि आप BLACKROCK को आउट परफॉर्म कर दोगे तो मत जाओ इस तरफ, बट अगर आपको कहीं भी लगता है कि हाँ BLACKROCK एक काफ़ी अच्छी एंटिटी है, बड़ी एंटिटी है और काफ़ी अच्छे से वो काम कर सकते हैं, तो आप यहाँ पे BLACKROCK को ट्रस्ट कर सकते हो, राइट। सो ये छोटी सी वीडियो में मैं काफ़ी इन्फॉर्मेशन आपको देने वाला हूँ। उसके बाद आप रेडी हो जाओगे BLACKROCK BITCOIN ETF में इन्वेस्ट करने के लिए। बट आपकी खुद की रिसर्च बहुत ज़्यादा ज़रूरी है दोस्त जब आप इन्वेस्टमेंट कर रहे हो तो, because this is your hard earned money. एक वीडियो देख के अगर पैसा लगा रहे हो बिना सोचे समझे तो हो सकता है आप नुकसान में हो जाओ, बट अगर आप थोड़ा सा तरीके से चलोगे, लोग क्या करते हैं मनी मैनेजमेंट पे ध्यान नहीं देते हैं, ठीक है। पैसा लगाने को देखा, अपॉर्चुनिटी देखी, इतना पैसा लगा दिया कि वो कंट्रोल ही नहीं कर सकते उस पैसे को, यानी कि होल्ड नहीं कर सकते हैं। इन्वेस्टमेंट कौन बंदा करता है? इन्वेस्टमेंट वो बंदा करता है जो कमाता है और कमाई में से कुछ पार्ट इन्वेस्ट करता है। इस चीज़ का बेसिक मत भूलो। काफ़ी सारे लोग क्रिप्टो मार्केट में आगे, स्टॉक मार्केट में आगे क्या करते हैं, जो भी उनके पास कैपिटल होती है उनके डेली नीड्स के लिए, उनके बिजनेस के लिए, उनके पढ़ाई के लिए, वो जाके क्रिप्टो में लगा देते हैं और होल्ड कर नहीं पाते, बिकॉज वो ज़रूरत है आपको, तो ज़रूरत वाला पैसा ऐसी जगह पर नहीं लगाते। डिसएडवांटेज क्या है कि यहाँ पे आप जब ETF खरीदते हो तो बेसिकली जो ETF है उसमें आप बिटकॉइन को ओन नहीं करते हो, ठीक है, सिर्फ इतनी ही डिसएडवांटेज है। पर आप अगर ये वीडियो देख रहे हो, मुझे ऐसा लगता है कि आप प्रॉफिट बेस्ड, अ, इन्वेस्टिंग करना चाहते हो, आपको फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए बिटकॉइन है कि नहीं। अब आप ये ले कहाँ से सकते हो? आप इसके लिए बना सकते हो IND MONEY पे अकाउंट, ठीक है, उसका ऑफिशियल लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। अगर आपका अकाउंट है ऑलरेडी तो बहुत अच्छी बात है। यहाँ पे आपको डीमैट अकाउंट बनाना है, राइट। उसके बाद आपका अकाउंट रजिस्टर होगा यूएस सिक्योरिटी में, अ, उसी ऐप से हो जाएगा, बहुत ईजी है। आपको बस अपना पैन और आधार लगाना है, बैंक से आप इसमें पैसा डाल सकते हो and you can go ahead. So यहाँ पे आप एप्पल का स्टॉक, गूगल का स्टॉक, बाहर के काफ़ी सारे स्टॉक्स भी ले सकते हो। काफ़ी आ, मैं बोलूँगा रेपुटेटेड ऐप है और ऑब्वियसली ये क्रिप्टो की तरह नहीं है कि कल परसों में बंद हो जाएगा, राइट। सो काफ़ी सारी चीज़ें यहाँ पॉजिटिव आ जाती हैं। आई एम नॉट सेइंग कि आप अपनी क्रिप्टो बेच के आई बिट ले लो, यानी कि बिटकॉइन का ई टी एफ ले लो, बट मेरा जो प्लान है मैं आपको बताता हूँ। जैसे मेरे पास जो बिटकॉइन की होल्डिंग है, फॉर एग्जांपल अगर हज़ार डॉलर की मेरे पास बिटकॉइन की होल्डिंग है तो दो सौ डॉलर का मैं BitcoinETF लेना चाह रहा हूँ। मैं बीस परसेंट BLACKROCK पे भी लगाऊंगा कि BLACKROCK मेरे से एक बेटर इन्वेस्टर है, तो बीस परसेंट मैं भी अपने हिसाब से काम करता हूँ। मुझे काफ़ी सारी चीज़ें मैं सीखता रहता हूँ, समझता रहता हूँ। मुझे ऐसा लगता है कि मैं एक अच्छा इन्वेस्टर हूँ, अच्छा ट्रेडर हूँ। आप में से काफ़ी सारे लोग होंगे, बट BLACKROCK को हम बीट नहीं कर सकते, राइट। सो यहाँ पे IND MONEY को यूज़ करके, जिसका ऑफिशियल लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, आप BLACKROCK ETF में पैसा लगा सकते हो, राइट। अब यहाँ पे बात आती है एक इंपॉर्टेंट चीज़ की, टैक्सेशन की। टैक्स तो लगेगा मेरे भाई, ठीक है। एक percent T D S on transaction नहीं देना आपको, क्योंकि क्रिप्टो में आप डायरेक्ट ट्रेड नहीं कर रहे, ठीक है। कैपिटल गेन टैक्स, इसको समझ लेते हैं। शॉर्ट टर्म पे टैक्स स्लैब के हिसाब से आपको टैक्स देना। शॉर्ट टर्म होता है छत्तीस महीने से पहले अगर आपने इसे बेचा, फॉर एग्जांपल आपने ट्वेंटी थ्री डॉलर पे अभी चल रहा है जब मैं वीडियो बना रहा हूँ, और ये कल को चला जाता है, हम बोलते हैं फोर्टी डॉलर्स या बोलते हैं फोर्टी सिक्स डॉलर्स, डबल हो जाता है और आप उसको बेचते हो, जो आपका इनकम टैक्स स्लैब बनता है, जितनी आपकी इनकम होती है उसके हिसाब से आप इनकम टैक्स स्लैब में आते हो, उसके हिसाब से आपको इस पर टैक्स भरना पड़ेगा, ठीक है। लॉन्ग टर्म टैक्स ट्वेंटी परसेंट होता है, अगर आप छत्तीस महीने के बाद बेचते हो चीज़ को तो लॉन्ग टर्म टैक्स लगता है आपको, ठीक है। और ज़ीरो परसेंट टैक्स है अगर आप ढाई लाख से कम का प्रॉफिट कमा रहे हो लॉन्ग टर्म गेन टैक्स में, ठीक है। छत्तीस महीने आप इसको होल्ड किया, आपका प्रॉफिट जो ढाई लाख से कम है तो ज़ीरो परसेंट टैक्स है। बट यहाँ पे आपको ये सब चीज़ें और अच्छे से समझने के लिए किसी सीए को कंसर्न करना चाहिए, आपका जो सीए है, बिकॉज देखिए टैक्सेशन जो है वो सीए अच्छे से समझाएंगे। ये मैं अपनी रिसर्च आपके आगे रख रहा हूँ ताकि आपको बेसिक क्लियर हो जाए और इसके बाद आप अपने सीए से कंसर्न कर सकते हो। अब बात आती है, काफ़ी सारे लोग बीच में कमेंट कर रहे थे कि आईबिट जो है वो परफॉर्मेंस नहीं देगा बिटकॉइन की तरह, बिटकॉइन ज़्यादा फ़ायदा देगा। तो हम देखते हैं इस चीज़ को, इस स्टैट को, इस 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 चीज़ को हम स्टडी करते हैं कि कितना सही है कितना गलत है, ठीक है। सो यहाँ पे हम बिटकॉइन को देख रहे हैं। बिटकॉइन ने यहाँ पे ट्वेंटी थ्री ऑफ जनवरी को अभी करंट में एक बॉटम बनाया और उसके बाद यहाँ पे बिटकॉइन में हमें पंप दिखा। कितना पंप हुआ बिटकॉइन? Nine point eight two percent. और वहीं से BLACKROCK ETF अगर आप देखोगे ट्वेंटी थ्री जैन से लेके यहाँ तक कितना पंप हुआ? Nine point seven three percent और नाइन पॉइंट एट टू परसेंट। थोड़ा सा ही फर्क है, सेम अमाउंट आप यहाँ पे भी कमा सकते हो, राइट। सो ये होल्डर्स के लिए अच्छा है, ट्रेडर्स के लिए बेकार है, क्योंकि शॉर्ट टर्म उसमें आपको अच्छा खासा टैक्स लग जाएगा। तो अगर आप बाइंग एंड होल्डिंग करना चाहते हो तो आपके लिए दो स्ट्रैटेजीज आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हो। First one is S I P. ये किसके लिए होती है? जिसके पास ज़्यादा टाइम नहीं होता। आप पहले इसकी स्टडी करो, समझो टैक्सेशन को समझो, अपने सीए से बात करो और आप एस आई पी कर रहे हो every month, like you are putting ten dollars, five dollars, twenty dollars, whatever you want, आप ये लगा रहे हो, ठीक है। और उसके बाद दूसरा तरीका ये होता है कि आप ब्रेकआउट पकड़ रहे हो, चार्ट में आपको ब्रेकआउट दिखा, आपको दिखा there is gonna be a rally, आपने एंट्री ले ली। वो कौन कर सकता है? जो टाइम देते हैं, जिनको टेक्निकल एनालिसिस की नॉलेज है, जिनको चार्ट की नॉलेज है। अगर आपको नहीं है तो परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, आप ऐसा ही भी कर सकते हो एक लॉन्ग टर्म प्रोस्पेक्टिव के साथ अगले पाँच से छः महीने। अगर आप बिटकॉइन में इन्वॉल्व हो तो बिटकॉइन का टेन ट्वेंटी परसेंट आप यहाँ पर लगा सकते हो। इट इज़ वेरी ईजी. हमने देख लिया है कि गेन सेम देता है बिटकॉइन जैसा। इसी चीज़ का मैं वेट कर रहा था इतने दिनों से, लोग बहुत ज़्यादा डिमांड कर रहे थे कि वीडियो बनाओ वीडियो बनाओ, तो मैंने बना दिया, आपको दिखा दिया कि कैसा गेन चलता है। It is just the starting. मुझे ऐसा लगता है कि BLACKROCK काफ़ी बड़ी एक कंपनी है। और एक बेनिफिट मैं आपको बता दूँ, आप बिटकॉइन लेके ना BLACKROCK की तरह होल्ड नहीं कर सकते, काफ़ी लॉन्ग टर्म में बिटकॉइन को होल्ड कर लेंगे और कितना भी डिप आ जाए ये इतनी डिप बाइंग कर देंगे। अगर इनके पास forty six thousand B T C हैं और यहाँ पे बिटकॉइन में एक मेजर क्रैश आ जाता है तो ये दम रखते हैं दो लाख बिटकॉइन खरीदने का भी। ऐसा आप और हम तो नहीं कर सकते ना, हर बार ये कर सकते हो। तो इनकी एवरेजिंग अच्छी होगी तो आप एक अच्छी इन्वेस्टर कंपनी में पैसा लगा रहे हो बेसिकली, और वो आपके लिए ट्रेडिंग कर रहे हैं। So this is how it is. सारी चीज़ें मैंने क्लियर कर दी हैं यहाँ पे। कोई क्वेरी हो आपकी तो कुछ नहीं है, TELEGRAM में जाके जुड़ जाओ, मैं इसकी एनालिसिस देता रहूँगा। TWITTER पे मैं इसके चार्ट शेयर करूँगा, ब्रेकआउट शेयर करूँगा जब भी मुझे दिखेगा इंटरेस्टिंग, ठीक है। और काफ़ी सारे लोगों के ना क्वेश्चन आ रहे थे कल के वीडियो के कमेंट में, जिनको मैं रिप्लाई नहीं कर पाया कि मेरा डिस्कॉर्ड नहीं बन रहा, मेरा ईमेल से रजिस्टर नहीं हो रहा। तो ये छोटी छोटी दिक्कतों के लिए रो मत यार, हो जाएगा आपका, ठीक है। काफ़ी सारे लोगों का हो गया, रीट्राई करो, टाइम लगता है, फ्री का एयर ड्रॉप है, ले लो इसे, ठीक है। और इसकी पूरी डिटेल मैंने दे रखी है यहाँ पे TELEGRAM में। आने वाले टाइम में जो भी अच्छे अमेजिंग कॉइन्स आएंगे हमारी जेम लिस्ट में से, उसके बाइंग स्ट्रैटेजी मैं आपके साथ शेयर करूँगा, तो TELEGRAM पे ज्वाइन ज़रूर करिएगा। और जो जो लोग वेट कर रहे थे BLACKROCK ETF वीडियो का, तो मेरे भाई लाइक ज़रूर करना, बिकॉज बहुत ज़्यादा मोटिवेशन और सपोर्ट मिलता है। मैंने कोशिश करी कि सबसे ज़्यादा इन्फॉर्मेशन शॉर्ट टर्म, मतलब शॉर्ट कंटेंट पर मैं आपको दे दूँ, समझा दूँ कि चीज़ क्या है। ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड आपके लिए मैंने चीज़ें करी नहीं। ETF होता क्या है आपको समझ आ गया, किस तरीके से काम करता है समझ आ गया, ठीक है। आपको ट्रस्ट करना है नहीं करना, नाउ इट्स योर कॉल. मैंने फैक्ट्स और स्टैट्स आपको बता दिए हैं, एडवांटेजेस क्या है ये बता दिए, डिसएडवांटेजेस एक ही हैं कि आप यहाँ पे बिटकॉइन को ओन नहीं करते हैं। बहुत सारे क्रिप्टो लेजेंड्स अपने आप को जो लेजेंड बोलते हैं, पुराने पुराने बंदे जिनको आदत है उल्टा बोलने की चीज़ों को कि ETF मत खरीदो बेकार है, BLACKROCK पर ट्रस्ट मत करो। भाई मैं तो कर रहा हूँ, I am here for money, मुझे नहीं फ़र्क पड़ता about decentralisation, centralisation, this and that, मुझे क्या फ़र्क पड़ता है यार, मुझे तो पैसे कमाने हैं भाई, आप लोगों को भी पैसे कमाने हैं। तो जहाँ अपॉर्चुनिटी दिखेगी वहाँ हम पैसा कमाएंगे, ठीक है। कहाँ पे बाय करना है, IND MONEY को यूज़ कर सकते हो, नीचे ऑफिशियल लिंक दे रखा है। टैक्सेशन के बारे में मैंने आपको ब्रीफ दे दिया है और इसके बारे में ज़्यादा जानकारी आप अपने सीए से प्लीज़ लें। चार्ट मैंने दिखा दिया आपको किस तरीके से परफॉर्म कर रहा है। ब्रेकआउट चार्ट इसका जो है वो आपको TWITTER पर मिल जाएगा, स्ट्रैटेजी बता दी। और आज TELEGRAM पे अगर आप ज्वाइन करते हो तो रात को आपको पता लगेगा कि कैसे मैंने अपना कस्टम इंडिकेटर यूज़ करके सेवेंटी परसेंट बिटकॉइन ट्रेड में एक दिन में कमाया है। मैं ऑल्दो बहुत ज़्यादा फ्यूचर ट्रेडिंग करता नहीं हूँ, बट ये जो ट्रेड मैंने किया था टेस्ट ट्रेड था ये दिखाने के लिए कि किस तरीके से हमारा सेटअप काम करता है। तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, चैनल को करिएगा सब्सक्राइब और ज्वाइन कर लीजिएगा TELEGRAM को। मिलेंगे दोबारा अगले हफ्ते मंडे को बहुत ज़्यादा अमेजिंग वीडियोज़ के साथ। यह है ब्लॉक व्लॉग, मैं हूं आपका होस्ट लक्ष्मण। ध्यान रखिएगा दोस्तों, enjoy your Sunday. I hope आपका संडे बहुत अच्छा जाए।